हम किसके रिलेटेड डिस्कस कर रहे थे? साइट बिल्डर फॉर्म के related. So site builder form के रिलेटेड देखते हैं कि कैसे साइट बिल्डर फॉर्म में लिखा जाता है, ठीक है। ये थोड़ा सा ट्रिकी, ट्रिकी इन सेंस थोड़ा सा समझने वाला है, ट्रिकी तो है ही नहीं कुछ मैथ्स में, लेकिन थोड़ा समझ के करोगे तो ही होगा, ठीक है। तो अच्छे से देखना कि कैसे हम करते हैं, जिससे आपको पता चले कि कैसे इसको करना है, ठीक है। सो, आ, क्या है देखो, क्या दिया हुआ है, one four nine sixteen twenty five. अगर हम बात करें तो लिखो one four nine sixteen twenty five ऐसा दिया हुआ है, है ना, जो साइट ए के अंदर है ऐसा बोला है। अब यहाँ पे देखे तो पता चले कि भाई वन तो किसका स्क्वायर है, वन का स्क्वायर, फोर किसका स्क्वायर है, टू का स्क्वायर, नाइन किसका स्क्वायर है, थ्री, सबका स्क्वायर आ रहा है, देखो सबका स्क्वायर आ रहा है, फोर स्क्वायर, फाइव स्क्वायर, सबका स्क्वायर तो आ ही रहा है, सबका स्क्वायर तो आ ही रहा है, ठीक है। तो चेंज क्या हो रहा है, one two three four five, तो ये तो चलता रहेगा, यानी ये नंबर तो चलते रहेंगे, अप टू एंड चलते रहेंगे, लेकिन सबका क्या है, स्क्वायर है। तो ए इज इक्वल टू क्या करेंगे, ए इज इक्वल टू क्या करेंगे, सेट बिल्डर फॉर्म के लिखने के लिए क्या करेंगे, सेट बिल्डर फॉर्म के लिए x where x is equal to क्या है, one two three four five, these are the numbers, ये तो चलते ही रहेंगे, आगे तो थर्टी सिक्स आएगा, है ना। तो एन का क्या, सबका क्या है, स्क्वायर है, समझ में आ रहा है, एन का क्या है, स्क्वायर है, और एन क्या है, n is belongs to what, natural number, क्योंकि वन से स्टार्ट हो रहा है, जीरो है नहीं, तो n is belongs to natural number. तो अच्छे से ये समझ के आपको करना पड़ेगा, ठीक है। एक दो एग्जांपल और देखोगे तो पता चलेगा कि कैसे सेट बिल्डर फॉर्म होता है, ठीक है। चलो और एक देखते हैं। तो भाई वन बाई टू, तो सीक्वेंस देखने की तो पता चल जाएगा, two by three, three by four, है ना, समझ में आ रहा है। सीक्वेंस देखने की, जैसे वन है, वन के बाद टू आए, टू के बाद थ्री आया, देखो फिर four by five, one two three four five six, वो चल ही रहा है, नीचे एक नंबर बढ़ रहा है। देखो अगर यहां से भी देखोगे तो भी पता चलेगा कि देखो यहाँ पे वन है, टू है, थ्री है, फोर फाइव सिक्स, ये ऊपर वाला चलता रहता है, ठीक है। न्यूमरेटर बढ़ रहा है और डिनोमीटर भी देखो बढ़ रहा है, लेकिन डिनोमीटर में वन नहीं है, वन नहीं है। तो अगर ऊपर वाला जो टर्म है वो एन है, क्योंकि one two three four five, तो नीचे वाला क्या है, टू है, तो टू यानी क्या, अगर वन है नीचे टू लाना है तो क्या करना पड़ेगा, प्लस वन करना पड़ेगा, तो एन प्लस वन कर दो। देखो जैसे एन की जगह वन लिखोगे तो वन प्लस वन क्या आएगा, वन प्लस वन क्या आएगा, टू आएगा। फिर दूसरा देखो, जैसे एन की जगह टू रखो तो टू नीचे क्या है, एन प्लस वन, तो टू प्लस वन तो क्या आएगा, थ्री आएगा। थ्री बाई फोर है तो देखो एन की जगह क्या रखो, थ्री, तो three upon three plus one रखोगे तो क्या आएगा, फोर आएगा, ठीक है। तो हमको कौन सा फॉर्म मिला, a where X from x is equal to क्या आएगा? एक्स इज इक्वल टू क्या आएगा? N upon n plus one, where n is belongs to N. यहाँ पे भी एन क्या आएगा? नेचुरल नंबर में ही आएगा। <coughs> समझ में आ रहा है? पक्का? अगर आपने नेचुरल नंबर में लिख लिया तो ये सीक्वेंस इन्फिनिटिव होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पे सिक्स बाई सेवन तक ही है, सिक्स बाई सेवन तक ही है। इसका मतलब क्या होगा? आपको जो एन है वो डिफाइन करना पड़ेगा। एन कहाँ पे है? एन कहाँ पे है? देखो एन कहाँ से स्टार्ट होता है? वन से लेके कहाँ तक स्टार्ट होता है? सिक्स तक जाता है। सेवन तो, सेवन तो क्या आएगा? सिक्स बाई सेवन यानी कौन सा फॉर्म है? Six upon six plus one है ना, तो सिक्स तक जाता है। यानी एन किसके बीच में है? वन से लेके सिक्स के बीच में है। वहां पे लेस देन और इक्वल टू और लेस देन और इक्वल टू, इसका मतलब लेस देन और इक्वल टू का मतलब क्या? वन से छह के बीच में, वन भी है और छह भी है। समझ में आया? तो यहाँ पे ये गलती मत करना कि भाई N belongs to N, infinity हो तो एन बिलोंग्स टू एन लिख सकते हो, लेकिन यहाँ पे वन लेस देन और equal to N less than और इक्वल टू सिक्स आएगा। समझ में आ रहा है? चलो और ज्यादा देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि साइट बिल्डर फॉर्म में कैसा होता है। ठीक है, चलो थोड़े साइट बिल्डर फॉर्म के ही करते हैं जिससे आपको पता चले पहले कि साइट बिल्डर फॉर्म में कैसे किया जाता है। ठीक है, तो एक्सरसाइज के, अ, बहुत सारे थोड़े है जिसको मैं आपको साइट बिल्डर फॉर्म में पहले करने के लिए समझा रहा हूँ, फिर मैं बहुत सारे न्यूमेरिकल्स दूंगा भी तो आपको खुद से करने पड़ेंगे। ठीक है, देखो यहाँ पे क्या है, थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व है। ठीक है, थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व, चलो लिखो तो पता चले साइट बिल्डर फॉर्म में थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व, इसका मतलब क्या होता है? देखो थ्री सिक्स का मतलब क्या, थ्री इंटू टू, पहले थ्री था, थ्री इंटू वन, फिर क्या आया थ्री इंटू थ्री, फिर फोर्टीन यानी क्या थ्री इंटू फोर, क्या बढ़ रहा है देखो वन बढ़ रहा है, टू हो रहा है, थ्री हो रहा है, फोर हो रहा है, यानी थ्री के साथ सब चेंज हो रहा है। थ्री के साथ क्या चेंज हो रहा है, वन टू थ्री फोर हो रहा है ना, है ना। तो थ्री के साथ क्या कर दो, एन कर दो। तो A is equal to X where X is equal to क्या है, थ्री एन है। कहां तक जा रहे हैं, ट्वेल्व तक है, यानी फोर तक ही है। तो लिखो एन कहां तक होगा, वन लेस देन और equal to N less than और इक्वल टू फोर, खत्म। ठीक है, समझ में आया अब लिखने का? तो ऐसे आपको थोड़ा सा समझोगे हो जाएगा, इतना टफ नहीं है, लेकिन आपको इजी बनाना है। हाँ भाई, चलो और आगे देखते हैं। Two four eight sixteen thirty two ऐसा है ना। चलो two four eight sixteen thirty two क्या है ये, अगर हम देखेंगे टू रेज टू वन तो टू, फोर यानी क्या two raise to two, eight यानी क्या two raise to cube, sixteen यानी क्या two raise to four, thirty two यानी क्या टू रेज टू फाइव। क्या बढ़ रहा है देखो, one two three four five क्या हो रहा है, that is nothing but the n. जो one two three four five हो रहा है वो एन है। तो x where x is equal to two तो सब में कॉमन है, लेकिन रेज टू क्या होगा, एन होगा। और कहां तक एन जा रहा है, पांच तक जा रहा है, तो लिख लो वन लेस देन और equal to n less than और इक्वल टू फाइव। समझ में आ रहा है? ओके, चलो नेक्स्ट देखते हैं। A is equal to five twenty five, one twenty five, six twenty five ऐसा है। So first is five, twenty five, one twenty five, six twenty five. तो इसका मतलब क्या होगा, five raise to one, five raise to square, five raise to cube and five raise to four. यहाँ पे भी आप देख सकते हो फाइव कॉमन है, लेकिन वन टू थ्री फाइव बढ़ रहा है, तो x where x is equal to five raise to n where one less than और equal to n less than, कहाँ तक जा रहा है, चार तक ही जा रहा है ना, कहाँ तक जा रहा है, सिक्स ट्वेंटी फाइव यानी फोर तक ही जा रहा है, लेस देन और इक्वल टू फोर। अब समझ में आया होगा, है ना। चलो और थोड़ा देखते हैं एग्जाम्पल, ज़्यादा है हमारे पास, पूरी लाइन है हमारे पास, जा मैक्सिमम एग्जाम्पल करेंगे ना, यानी हो जाएगा। अगर हम थोड़ा सा देखेंगे तो नहीं होगा, तो अपन मैक्सिमम नंबर कर एग्जाम्पल्स करते जाएंगे जिससे पता चलेगा। देखो यहाँ पे two point four six infinitive चल रहा है, यहाँ टू भी है, फोर भी है, सिक्स भी है, एट भी है, चलता ही रहता है। टू का मतलब टू, फोर का सीक्वेंस पहचाने की टू टू, देखो क्या होगा यहाँ पे थ्री, यहाँ पे वन, एट है तो क्या आएगा टू का four, one two three four चलता रहेगा, यानी क्या होगा टू एन होगा। तो सीक्वेंस पहचान लिया तो बहुत इजी है। X where x is equal to क्या है, टू एन है। X where x is equal to क्या है, टू एन है। और अब एन चलता रहेगा क्योंकि इन्फिनेटिव है, देखो यहाँ पे डॉट डॉट किया हुआ है, है ना। So n is belongs to natural number, n is belongs to natural number, खत्म। क्योंकि नेचुरल नंबर, नेचुरल नंबर में जीरो नहीं आता, बाकी सारे पॉजिटिव इंटीजर्स आते हैं, ठीक है। चलो और एक देखते हैं, one four nine hundred, one four nine hundred, so one four nine sixteen twenty five, वैसे जैसे हंड्रेड तक है, कहाँ तक है हंड्रेड, तो वन क्या वन स्क्वायर, फोर क्या टू स्क्वायर, नाइन क्या थ्री स्क्वायर, सिक्सटीन क्या फोर स्क्वायर, ट्वेंटी फाइव क्या फाइव स्क्वायर, वैसे टेन स्क्वायर तक जा रहा है, यानी यहाँ पे ये नंबर बदल रहा है, देखो नीचे वाले, ठीक है। So x where x is equal to, ये नंबर बदल रहा है यानी एन स्क्वायर है, क्या है एन स्क्वायर है, और एन की वैल्यू कब तक है, टेन तक ही है मेरे भाई, टेन से ज्यादा नहीं है। तो लिखने का वन लेस देन और equal to n less than और इक्वल टू टेन।
ठीक है? तो ये क्या हुआ? सेट बिल्डर फॉर्म हुआ। और कोई है मेरे पास एग्जांपल? अब कोई है ही नहीं, चलो खत्म। ठीक है, और आप करोगे तो ज़्यादा पता चलेगा कि कैसे करना है। ठीक है, अब चलो जाते हैं रोस्टर फॉर्म में। सेट बिल्डर तो समझ में आ, थोड़ा टफ है, लेकिन अब आपको समझ में आया होगा कि सेट बिल्डर कैसे करते हैं। अब वापस रोस्टर में आते हैं। रोस्टर तो बहुत ईजी आपको पता है, है ना। रोस्टर फॉर्म तो ईजी है आपके लिए। चलो रोस्टर फॉर्म देख लेते हैं, रोस्टर फॉर्म देख लेते हैं। रोस्टर फॉर्म में अगर हम जाए तो x is an integer minus three to less than x और सेवन। तो अगर इसकी बात करें इंटीजर है, माइनस थ्री टू सेवन है तो क्या आएगा? माइनस थ्री टू सेवन है तो क्या आएगा? आप सोचो, चलो तुरंत मैं बता दूंगा तो आपको पता ही नहीं चलेगा कैसे करना है। पहले आप सोचो कैसे है, minus three less than x less than seven कैसे करोगे? समझो समझो समझो। चलो देखो यहाँ पे लेस देन और इक्वल टू है, यानी माइनस थ्री आएगा, फिर क्या आएगा? माइनस टू आएगा, फिर क्या आएगा? माइनस वन आएगा, फिर क्या आएगा? जीरो, फिर क्या आएगा? वन, फिर क्या आएगा? टू, फिर क्या आएगा? Three, four, five, six, seven आएगा नहीं, क्योंकि यहाँ पे लेस देन इक्वल टू नहीं है। अगर लेस देन और इक्वल टू होता तो सेवन भी आता, लेकिन सेवन नहीं आएगा, यहाँ तक ही जाएगा। ठीक है, समझ में आ रहा है? तो ठीक है, चलो अब देखो रोस्टर फॉर्म में डालना है सी को। कैसे? X is a two digit natural number, वो टू डिजिट वाला नेचुरल नंबर है जिसका सम एट होता है। टू डिजिट वाला यानी एक वन जीरो से स्टार्ट होता है, दो डिजिट वाला, तो वन प्लस जीरो करोगे तो क्या आएगा? वन आएगा, लेकिन हमको डिजिट क्या चाहिए? एट। ट्वेल्व करो तो क्या आएगा? वन प्लस टू नहीं आएगा। तो कहाँ से स्टार्ट होगा? सोचो सोचो सोचो, कहाँ से स्टार्ट होगा, कहाँ से स्टार्ट होगा? स्टार्ट होगा सिक्स सेवनटीन से, क्योंकि वन प्लस सेवन क्या आएगा? एटीन। ठीक है, सेवनटीन के बाद क्या आएगा? ट्वेंटी सिक्स आएगा। देखो टू प्लस सिक्स एट होगा, है ना। फिर देखो थर्टी फाइव, सबका करने का मुझे तो पता है इसलिए मैं कर रहा हूँ। Three plus five eight, thirty five के बाद आप आगे जाओगे तो फोर्टी के देखो फोर्टी तो फोर जीरो नहीं होगा, फोर्टी टू नहीं होगा, forty three, forty four, forty five में नहीं होगा, क्योंकि फोर, फोर प्लस फाइव क्या हो जाएगा? नाइन। हाँ फोर्टी फोर होगा ना, लेकिन फोर प्लस फोर एट हो रहा है तो फोर्टी फोर आया। कौन कौन से उसको राउंड करते हैं? Thirty five, seventeen, twenty six, है ना। वैसे आप देखोगे तो फिफ्टी थ्री भी आएगा। अब आप आपके खुद से करना है भाई, मैं नहीं देख रहा हूँ। सिक्सटी टू, फिर मैं देखूँ तो कहाँ पे जाएगा? सिक्सटी सेवन, सेवेंटी वन, फिर एट्टी, दो डिजिट वाला ही है, फिर आगे नहीं आएगा, बस एटी तक ही आएगा, क्योंकि आठ से फिर तो बढ़ जाएगा नंबर ही। ठीक है, तो सारे लिख देने के। सी के साइड में क्या आएंगे आपको खुद से करने हैं भाई। सेवनटीन, ट्वेंटी सिक्स, मैंने जैसे समझा वैसे करने हैं। Twenty six, thirty five, forty four, fifty three, सबको लिख लेने के। Sixty two, seventy one and eighty. तो ये हुआ, ये हुआ क्या? Roster form.
ठीक है? समझ में आ रहा है? चलो, आगे जाते हैं। Prime number x is a prime number which is divisor of sixty पहले प्राइम नंबर कौन कौन से ये पता होनी चाहिए। प्राइम नंबर कौन कौन से बताओ मुझे। प्राइम नंबर का डेफिनेशन बहुत छोटे से तब आया था। अब मैं बताऊँगा नहीं प्राइम नंबर के डेफिनेशन सीधे लेता हूँ। टू थ्री फाइव सेवन फिर देखो eleven fifteen seventeen nineteen twenty three twenty nine ये सारे क्या है? प्राइम नंबर है। ठीक है, अब सिक्सटी का डिवाइड कर देखना है। तो सिक्सटी से क्या टू डिवाइड होगा? सिक्सटी से टू डिवाइड होता है? सिक्सटी डिवाइड बाई टू करो तो होगा होगा, थर्टी आएगा। तो चलो टू लिख लो। थ्री से करो, सिक्सटी डिवाइड बाई थ्री करोगे तो क्या आएगा? ट्वेंटी आएगा। ट्वेंटी आएगा, कर दो। ट्वेंटी आएगा तो कर दो, किसने मना किया है? थ्री। फाइव से करो, सिक्सटी डिवाइड बाई फाइव करो तो क्या आएगा? ट्वेल्व आएगा। डिवाइडर है है तो लिख लो, किसने मना किया? ठीक है, फिर सेवन आएगा, नहीं आएगा। टू थ्री फाइव यहाँ तक आएँगे, उसके ज़्यादा मुझे नहीं लग रहा प्राइम नंबर में आएँगे। समझ में आ रहा है? ये तो चलता ही रहेगा, बहुत सारे ट्वेंटी नाइन है, थर्टी वन है, थर्टी सेवन है, बहुत सारे चलते ही रहेंगे प्राइम नंबर। लेकिन जो डिविजर हो सिक्सटी के तो कौन है? टू थ्री फाइव ठीक है, चलो अब नेक्स्ट जाते हैं बैटर की तरफ। ठीक है, तो सेट ऑफ ऑल लेटर्स यानी बैटर की अगर बात करें तो B E double T E R है, तो एफ को कैसे लिखेंगे? जो रिपीटेटिव है वो नहीं लिखने के, बी तो है, ई तो है, टी दो बार आ रहा है तो एक ही बार लिखने का, ई आ गया तो नहीं लिखने का, आर एक ही बार लिखने का। This are the letters. ये हुआ आंसर, ये हुआ आंसर। ठीक है, समझ में आ रहा? और करते हैं। X is a odd natural number, X is a odd natural number. Odd natural number यानी क्या होगा? ऑड नेचुरल नंबर यानी क्या होगा बताओ? नेचुरल नंबर तो है लेकिन कैसे है, कैसे है ऑड नेचुरल नंबर? पहले नेचुरल नंबर क्या होता है वो भी पता होना चाहिए ना, पहले नेचुरल नंबर क्या होता है ये भी पता होना चाहिए, तब जाके ऑड नेचुरल नंबर वाला पता चलेगा। ठीक है, तो क्या आएगा, चलो बोलो क्या आएगा ऑड नेचुरल नंबर में, क्या आएगा सोचो, फिर मैं कराता हूँ। पहले आप आंसर लिखने की ट्राई करो, ठीक है, पहले आप खुद से लिखने की ट्राई करो, फिर मैं कराता हूँ। आपको मैं थोड़ा टाइम दे रहा हूँ क्योंकि मैं आंसर लिख लेता हूँ तो आप तुरंत कर लेते हो, वैसा नहीं, थोड़ा आप भी ट्राई करो। ऑड नेचुरल नंबर कौन कौन सा आएगा आपको निकालना है खुद से। मैं एक्सपेक्ट मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आपने लिखा होगा। ठीक है, पहले तो नेचुरल नंबर कौन कौन से होते हैं, one two three four five six, ये सारे नंबर इन्फिनेटिव। लेकिन ऑड की बात करें, ऑड की बात करें तो ऑड यानी क्या, वन थ्री फाइव सेवन, ये सारे ऑड है। तो कैसा आएगा, one three five seven up to infinitive.
ठीक है? कैसे ही लिखते हैं, बहुत ईजी है। ठीक है, हमको क्या करना है? ये जो सेट है उसको सेट बिल्डर फॉर्म में लिखना है। फिर x is a integer कहाँ तक? Minus one to minus one by half से नाइन बाई टू जाता है। चलो इंटीजर यानी क्या? मैंने आपको बोला था इंटीजर यानी वैल्यू ठीक है, यहाँ पे ज़ीरो आएगा, यहाँ पे माइनस वन आएगा तो माइनस वन के बीच में क्या आएगा? माइनस वन हाफ़ आएगा। माइनस वन हाफ़ से लेके कहाँ तक जाना है? Nine by two. Nine by two यानी क्या? फोर पॉइंट फाइव होता है, यानी one, two, three, four, five. और यहाँ पे क्या आएगा? नाइन बाई टू आएगा, यानी माइनस वन हाफ़ से लेके नाइन बाई टू तक जाना है। तो कौन कौन से इंटीजर आएँगे? ज़ीरो आएगा, वन आएगा, टू आएगा, थ्री आएगा और फोर आएगा। इतनी वैल्यू आएगी, इंटीजर यानी वैल्यू। ठीक है, तो बी का आंसर क्या आएगा? Zero, one, two, three and four. Easy है, है ना? चलो देखते रहना, पता चला आपको। फिर x is a integer, क्या है? X is a integer where x square is less than four. जब एक्स स्क्वायर क्या हो? लेस देन फोर हो, ठीक है, तो x is a integer, integer value आपको पता है। इंटीजर यानी क्या? इंटीजर यानी क्या? मैं अभी समझाया था, z है ना, माइनस इंफिनिटिव से लेके प्लस इंफिनिटिव। तो एक्स स्क्वायर लेस देन और फोर से फोर हो तो चलेगा, लेस देन और इक्वल टू का मतलब क्या? फोर हो तो चलेगा, फोर से ज्यादा नहीं चाहिए। एक्स स्क्वायर का वैल्यू फोर से ज्यादा नहीं चाहिए, है ना। तो अगर हम जीरो का स्क्वायर लेते हैं तो जीरो आएगा, तो zero is less than four. अगर वन का स्क्वायर लेते हैं तो क्या आएगा? वन, तो लेस देन फोर। अगर टू का स्क्वायर लेते हैं तो क्या आएगा? फोर, लेस देन फोर नहीं, क्योंकि four is equal to four, तो लेस देन और इक्वल टू फोर चलेगा। सो कौन कौन सी वैल्यू आई? जीरो, वन एंड टू, चलो हो गया। अब यहाँ तक बच्चे करके छोड़ देते हैं, जिसके लिए मार्क्स आधे कट जाते हैं। इंटीजर में आपको माइनस वैल्यू भी देखनी पड़ेगी। क्यों? क्यों? जैसे जैसे मैं बोलो माइनस वन का स्क्वायर करो तो क्या होगा? Minus one into minus one is equal to one, ये भी लेस देन फोर है, तो आंसर माइनस वन भी आएगा। और माइनस टू का स्क्वायर करो तो minus two into minus two, that is nothing but the plus four, that is also equal to four, यानी लेस देन और इक्वल टू फोर में वो आएगा। यानी आपको सी का साइट लिखना है, वो कैसा आएगा? Minus two, minus one, zero, one and two. बच्चे सिर्फ जीरो वन टू ही लिखते हैं, लेकिन इंटीजर में माइनस वैल्यू भी आती है, इसलिए याद मैंने इसलिए आपको इंटीजर करवाया था। ठीक है, पक्का? चल वेरी नाइस। अभी हम जाते हैं नेक्स्ट में। X is a month of year not having thirty one days. Thirty one किसमें नहीं होते? जनवरी में होते, तो किसमें नहीं होते भाई? फैब में नहीं होते, मार्च में होते होते, अप्रैल में नहीं होते, फिर किसमें नहीं होते? जून में नहीं होते, ठीक है, फिर किसमें नहीं होते? सितंबर में नहीं होते, फिर अक्टूबर में होते, नवंबर में नहीं होते, दिसंबर में होते। This is the set जिसके थर्टी वन डेज नहीं है। खत्म हो गया, बहुत सिंपल है।
चलो, अब जाते हैं इंग्लिश अल्फ़ाबेट कौन सा है ये? English alphabet X is a constant in English alphabet which proceeds the K लेकिन ये वाला जो एग्जाम्पल है, उसके रिलेटेड कहाँ से होगा? X is a constant in the English alphabet which proceed K ठीक है? तो ये X is a constant in English alphabet which proceeds K जो प्रोसीड्स करता है के तो कौन कौन से आएँगे? सोचो, ये आपको खुद से करना है। चलो, ये मैं आपको खुद से करने के लिए बोल रहा हूँ। आप एक बार ट्राई करना, वरना मैं सॉल्यूशन में आऊँगा। ठीक है? तो ये यहाँ तक करने के बाद आपको क्या करना है? ये सारा समझने के बाद मैं अभी एक असाइनमेंट दूँगा, जिसके सारे क्वेश्चन और आंसर आपको लिखने हैं हाँ? आप क्या करते हो? क्वेश्चन आंसर नहीं लिख क्वेश्चन नहीं लिखते हो, सबके क्वेश्चन और आंसर दोनों लिखने हैं, ठीक है? जिससे ही आपको पता चलेगा कि कैसे चल रहा है। ये एक आप करना, वरना मैं इसका सॉल्यूशन भेजूँगा। ये खुद से एक लास्ट करने के लिए आपको बोला है, ठीक है? होगा ये आपसे डोंट वरी ओके चलो, आज आ, हमारी 1.1 एक्सरसाइज खत्म हुई है। मैं इसके रिलेटेड आपको असाइनमेंट भी अभी भेज रहा हूँ, वो असाइनमेंट आपको खुद से करना है then I will put the solution ठीक है? चलो थैंक यू.